दोस्तों, हाल ही में 16 जनवरी 2024 को global fire power index report जारी हुई है। इससे पता लगता है कि किस देश की आर्मी कितनी ताकतवर है। देशों की मिलिट्री ताकत पर नज़र रखने वाली website global fire power ranking ने ये लिस्ट जारी की है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स क्या है, किस तरह तैयार ये रैंकिंग होती है और भारत की इसमें क्या स्थिति है। आपको बता दें कि रैंकिंग के मुताबिक सैन्य क्षमता के मामले में भारत चौथे नंबर पर है। इस रैंकिंग में अमेरिका पहले नंबर पर है, रूस के पास दूसरी सबसे ताकतवर सेना और चीन के पास तीसरी सबसे मजबूत सेना है। साउथ कोरिया, ब्रिटेन और जापान जैसे देश भी इस रैंकिंग के टॉप दस की लिस्ट में शामिल हैं। ये तो हुई कुछ आंकड़ों की बात। अब समझते हैं कि कैसे तैयार होती है ये लिस्ट। इंडेक्स तैयार करते समय देशों के मिलिट्री यूनिट्स, लॉजिस्टिकल क्षमता, ज्योग्राफी, फाइनेंशियल कैपेबिलिटी आदि को कैलकुलेट किया जाता है। ग्लोबल फायर पावर की रैंकिंग में शून्य दशमलव शून्य के पावर इंडेक्स स्कोर को परफेक्ट माना जाता है। इसमें भारत का स्कोर शून्य दशमलव एक शून्य दो तीन है। वहीं अमेरिका का स्कोर शून्य दशमलव शून्य छः नौ नौ है, जबकि रूस का स्कोर शून्य दशमलव शून्य सात शून्य दो और चीन का स्कोर शून्य दशमलव शून्य सात शून्य छः है। इस रैंक को ऐसे समझिए जैसे स्कूल में रैंक का नंबर जितना कम होता था, उतनी ही बेहतर रैंक आया करती थी। टॉप करने वाले को पहली रैंक मिलती थी। कुछ इसी तरह ग्लोबल फायर पावर भी जीरो को सबसे बेस्ट रैंक रखता है। अलग अलग पैमानों को मिलाकर जो स्कोर किसी देश को मिलता है, वो जीरो के जितना करीब होगा, उतनी ही बेहतर रैंक होगी। ग्लोबल फायर पावर इन देशों के बीच तुलना करने के लिए अपने एक इंटरनल फॉर्मूला का इस्तेमाल करती हैं। मूल्यांकन के समय नंबर कुछ इस तरह दिए जाते हैं जिससे कम टेक्नोलॉजी वाला देश या कम विकसित देश भी इसमें कम्पीट कर सकें। लिस्ट को और भी रिफाइन करने के लिए इन देशों को बोनस या पेनल्टी भी लगाई जाती है। सैनिकों की संख्या, उनकी आर्थिक स्थिरता, सैन्य उपकरण, उपलब्ध संसाधन और भौगोलिक स्थिति जैसे सात से ज्यादा मानकों को ध्यान में रखकर ये रैंकिंग तैयार की जाती है। ग्लोबल फायर पावर के अनुसार अमेरिका और चीन में चीन की नेवी ज़्यादा मजबूत है, क्योंकि चीनी आर्मी के पास तीन सौ पचपन जहाज़ हैं और अमेरिकी आर्मी के पास तीन सौ पाँच जहाज़ हैं। इसके बावजूद अमेरिका इंडेक्स में शीर्ष पर कैसे बना हुआ है? आपको बता दें कि अमेरिका के पास यकीनन जहाज कम है, पर उनकी क्षमता और ऑपरेशनल कैपेबिलिटीज बहुत ही उन्नत है। वहीं चीनी सेना के जहाज अमेरिका की तुलना में उतने उन्नत नहीं हैं। अब एक नज़र डालते हैं ग्लोबल फायर पावर की लिस्ट पर और समझते हैं कि भारत इसमें कहाँ ठहरता है। जैसा हमने पहले बताया, भारत इस लिस्ट में चौथे नंबर पर है। भारत की सेना के तीन अंग हैं, इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स। इन तीनों को मिलाकर बनती है Indian armed forces. Indian army के पास चौदह लाख पचास हजार एक्टिव सैनिक हैं, जबकि रिजर्व सैनिकों की संख्या ग्यारह लाख पचपन हजार है। इंडियन एयरफोर्स के पास तीन लाख दस हजार पाँच सौ पचहत्तर सैनिक हैं। वहीं इंडियन नेवी के पास एक लाख बयालीस हजार दो सौ बावन सैनिक हैं।
ग्लोबल फायर पावर ने ये भी बताया कि इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के पास जो इक्विपमेंट्स हैं उनमें से छियालीस प्रतिशत इक्विपमेंट्स मॉडर्न जमाने के हैं, जबकि चौवन प्रतिशत इक्विपमेंट्स कोल्ड वॉर के समय के हैं। अब नज़र डालते हैं भारत और उसके पड़ोसियों पर और समझते हैं कि भारत अपने पड़ोसी देशों की तुलना में कहाँ खड़ा दिखाई देता है। सबसे पहले बात Pakistan की। पाकिस्तानी आर्मी के पास छह लाख चौवन हजार एक्टिव सैनिक हैं, जबकि पाँच लाख पचास हजार रिजर्व सैनिक हैं। वहीं भारत के पास चार हजार छह सौ चौदह टैंक्स, एक लाख इक्यावन हजार दो सौ अड़तालीस गाड़ियाँ, एक सौ चालीस सेल्फ प्रोपेल्ड आर्टिलरी, तीन हजार दो सौ तैंतालीस टॉड यानी गाड़ियों से बांधकर खींची जाने वाली आर्टिलरी और सात सौ दो मल्टीपल लॉन्च रॉकेट सिस्टम है। वहीं पड़ोसी देश Pakistan के पास तीन हजार सात सौ बयालीस टैंक, पचास हजार पाँच सौ तेईस गाड़ियाँ, सात सौ बावन सेल्फ प्रोपेलर्ड आर्टिलरी, तीन हजार दो सौ अड़तीस टॉड आर्टिलरी और छह सौ दो मल्टीपल लॉन्च रॉकेट सिस्टम है। अब बात एयरफोर्स की। इंडियन एयरफोर्स के पास कुल दो हज़ार दो सौ छियानवे एयरक्राफ्ट हैं, जिसमें से छह सौ छह फाइटर प्लेन, एक सौ तीस अटैक जेट्स, दो सौ चौंसठ ट्रांसपोर्ट जहाज, तीन सौ इक्यावन ट्राना एयरक्राफ्ट, सत्तर स्पेशल मिशन एयरक्राफ्ट, छह टैंकर जहाज, आठ सौ उनहत्तर हेलीकॉप्टर्स और चालीस अटैक हेलीकॉप्टर्स हैं। वहीं Pakistan के पास कुल चौदह सौ चौंतीस एयरक्राफ्ट हैं। इनमें तीन सौ सतासी फाइटर जेट, नब्बे अटैक जहाज, साठ ट्रांसपोर्ट जहाज, पाँच सौ उनचास ट्राना एयरक्राफ्ट, पच्चीस स्पेशल मिशन एयरक्राफ्ट, चार टैंकर जहाज, तीन सौ बावन हेलीकॉप्टर्स और सत्तावन अटैक हेलीकॉप्टर्स हैं। चलिए अब नेवल फोर्सेस की बात करते हैं। भारत के पास कुल दो सौ चौरानवे नेवल असेट्स है। इनमें दो एयरक्राफ्ट कैरियर्स, बारह डिस्ट्रॉयर्स, बारह फ्रिगेट्स, अठारह कॉर्वेट्स, अठारह पनडुब्बियां और एक सौ सैंतीस पेट्रोलिंग वेसल्स हैं। बात करें पाकिस्तानी नेवी की तो उसके पास कुल एक सौ चौदह असेट्स हैं। इसमें two destroyers, nine frigates, seven corvettes, eight पनडुब्बियां, उनहत्तर पेट्रोल वेसल्स और तीन माइन वारफेयर भी हैं। हालांकि Pakistan के पास कोई भी एयरक्राफ्ट कैरियर नहीं है। अब इंडियन आर्मी की तुलना करते हैं चीनी आर्मी से। ग्लोबल फायर पावर रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका और रूस के बाद चीन ही दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मिलिट्री पावर है। चीन के पास बीस लाख पैंतीस हजार एक्टिव सैनिक और पाँच लाख दस हजार रिजर्व सैनिक हैं। इनमें से चीनी थल सेना के पास पच्चीस लाख पैंतालीस हजार सैनिक, चार लाख एयरफोर्स के सैनिक और तीन लाख अस्सी हजार नेवी के सैनिक हैं। अब चलते हैं आर्टिलरी और गाड़ियों की तरफ। चीन के पास पाँच हजार टैंक्स, एक लाख चौहत्तर हजार तीन सौ गाड़ियाँ, तीन हजार आठ सौ पचास सेल्फ प्रोपेलर्ड आर्टिलरी, चौदह सौ चौंतीस टोड आर्टिलरी और तीन हजार एक सौ अस्सी मिसाइल लॉन्च रॉकेट सिस्टम हैं। चलिए अब एयरफोर्स की बात जानते हैं। चीनी एयरफोर्स के पास कुल तीन हजार तीन सौ चार एयरक्राफ्ट हैं। इसमें बारह सौ सात फाइटर एयरक्राफ्ट हैं, तीन सौ इकहत्तर अटैक एयरक्राफ्ट्स, दो सौ नवासी ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट, चार सौ दो ट्राना एयरक्राफ्ट, एक सौ बारह स्पेशल मिशंस एयरक्राफ्ट, दस टैंकर जहाज, नौ सौ तेरह हेलीकॉप्टर्स और दो सौ इक्यासी अटैक हेलीकॉप्टर्स हैं। अगर नेवी की बात करें तो चीनी नौसेना के पास कुल सात सौ तीस असेट्स हैं। इसमें दो एयरक्राफ्ट कैरियर्स, तीन helicopter carriers, 49 destroyers, 42 frigates, 72 corvettes, 61 पनडुब्बियां, 150 पेट्रोलिंग वेसल्स और 36 माइन वॉरफेयर हैं। इन सभी आंकड़ों से आप खुद ही पता लगा सकते हैं कि कौन सा देश कितना ताकतवर है। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही जानकारी भरी वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।